नमस्कार, मैं हूं पत्रकार रिफत नसीम और आप देख रहे हैं rabg live. Bihar में इस वक्त दो चर्चा जोरों पर है। पहला चर्चा तो ये है कि 2025 में तेजस्वी यादव महागठबंधन का नेता बनेंगे। वहीं दूसरी चर्चा rjd और jdu के मर्जर का है। हालांकि nitishkumar समेत पूरी पार्टी इसे खारिज कर चुकी है, लेकिन इस बात को बल तब और ज्यादा मिला जब nitishkumar ने अपना सियासी उत्तराधिकारी तेजस्वी यादव को नॉमिनेट किया। लेकिन यहाँ सवाल ये उठता है कि क्या jdu और राजद का मर्जर इतना आसान है? क्या नीतीश की बात jdu के नेता भी मानेंगे? इससे rjd के नेता कितने कंफर्ट होंगे? वहीं नीतीश के आने से rjd को कितना फायदा होगा? ऐसे कई सवाल हैं जिसका जवाब जाने बिना राजद और jdu का विलय नहीं हो सकता। देखें तो jdu के ज्यादातर नेता वैसे हैं जिन्होंने laluyadav के खिलाफ राजनीति की और एंटी लालू वोट की बदौलत सांसद और विधायक बने, यानी कि लालू विरोध ही उनकी पहचान है। जाहिर सी बात है कि jdu और राजद के मर्जर से ऐसे नेताओं के लिए आइडेंटिटी क्राइसिस वाली स्थिति हो जाएगी। वैसे भी जिनके खिलाफ हमला बोलकर कई jdu नेताओं ने अपनी राजनीतिक करियर की शुरुआत की, उन्हें अब उसी पार्टी का झंडा ढोना पड़ सकता है। मौजूदा jdu नेताओं के लिए सबसे बड़ा धर्म संकट है। उससे बड़ा धर्म संकट ये कि मतदाताओं को कैसे समझाएंगे कि वोट दीजिए। राजनीतिक जानकारों के अनुसार ऐसे नेताओं के लिए सबसे मुफीद जगह बीजेपी होगी और भारतीय जनता पार्टी ने खुले बाहों से स्वागत का ऐलान भी कर दिया है। जैसा कि bihar बीजेपी का दावा है कि jdu और rjd का मर्जर 2023 में हो जाएगा, मतलब 2024 लोकसभा चुनाव से पहले इस प्रोसेस को पूरा कर लिया जाएगा। शायद इसी को टारगेट कर laluyadav ने rjd में कुछ भी बदलने का अधिकार तेजस्वी यादव को पार्टी से आधिकारिक तौर पर दिला दिया है। ऐसे में अब nitishkumar के एक-एक मूव का लालू और तेजस्वी यादव इंतजार कर रहे हैं। इसका पहला स्टेप ये है कि सभी को मैसेज दे दिया जाए कि तेजस्वी को नेता मान ले, और इस काम को nitishkumar ने पूरा कर दिया। laluyadav चाहते हैं कि 2025 का मुकाबला बीजेपी वर्सेस आरजेडी हो। बीजेपी से जुड़े नेता भी यही चाह रहे हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि लालू यादव ने nitishkumar को इसी शर्त पर सीएम की कुर्सी सौंपी है कि 2024 तक nitishkumar दिल्ली की राजनीति में शिफ्ट हो जाएंगे और तेजस्वी को 2025 से पहले कमान सौंप दें। लेकिन आलोचकों के अनुसार nitishkumar भले ही तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बना दे, लेकिन उन्होंने अगर जदयू को पूरी तरह से राजद में मर्जर कर दिया तो इससे सबसे बड़ा फायदा भाजपा को हो सकता है। अब देखना यह है कि राजद और जदयू का विलय होता है या नहीं। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इसे लाइक ज़रूर करें, हमारे लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अभी इसी वक्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।